दोस्तों आप देख सकते हैं पुलीस प्रसासन और पबलीक के बीच में भयंकर भिरंत हो गई है आपको बतादे कि प्रसासन लोगों को खदेरने के लिए देख सकते हैं दलबल का जो हैसो परियोग कर रहे हैं तो वहीं जो है पबलिक किस प्रकार से प्रसासन के उपर जो है सो हमलावर हो चुके हैं बतादे कि ऐसा परिस्थिती आखिर क्यूं हुआ है इसके पीछे जाने की जरूरत है बतादे कि एगटना मदवनी जिला के अंधरा ठारी के मदना पंचायत के धोकरागाउं की है जहां पबलिक जो है डबलू पीउ के तहत निर्मान हो रहे कच्रा घर को लेकर के बिरोध किये है बता दे कि लोगों का कहना है कि उनके घर के बगल में कच्रा भवन तयार हो रहा है जिससे की दुरगंध होने से लोगों में बिमारी फैल सकती है दोस्तों आपको बता दे कि जिस जगह पर कच्रा प्रबंधन का भवन बन रहा है उसके आसपास अधिकास तो महादलित परिवार के लोगों का घर है जिसके कारण लोग जो है विरोत परदर्शन कर रहे हैं बतादे कि भुकरागाओं का जो महादलित परिवार है खास करके मुसहर परिवार उन लोगों के घर के नजदिक ये कच्रा प्रवंधन बनाया जा रहा है जैसा कि लोगों का कहना है। प्रसासर को लाथी चार्ज करना परा और उसी दर्म्यान पब्लिक विरोध के रुप में पत्थरवाजी करने लगे। तो वहीं पब्लिक के तरफ से जिस पर लाथी चार्ज की गई है वो लोग भी घायल हुए है जिनका इलाज अभी चल रहा है। घटना अस्थल पर जो भी हुई है इसकी जो हैसो पुकता जहां छोनी चाहिए आखिर ऐसा क्यूं हुआ है। वहीं आपको बता दे कि जिस जगह पर कच्रा प्रवंधन का भवन बनाया जा रहा है उसके आसपास महादलित परिवारों का घर है। वहीं आपको बता दे कि कच्रा प्रवंधन के लिए उस जगह पर प्रसासनिक स्विक्रिती दी गई है। जो भी हो वह जो है सही तरीके से कच्रा प्रवंधन भी बने और लोगों का जो है विरोध भी न हो।